तो हेलो एंड welcome friends, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल hand gaming में। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले kapella charector के बारे में, यानी कि kapella charector की क्या ability रहने वाली है, सब कुछ आपको इस वीडियो के अंदर हम बताने वाले हैं। तो चलिए गाइस सबसे पहले हम kapella charector की ability को बता देते हैं। एंड गाइस बहुत सारे बंदे बता रहे थे कि आपकी वीडियो रेगुलर नहीं आ रही है, क्या बात होगी। तो गाइस मैं उनको बता देना चाह रहा हूँ कि मेरी जो एग्जाम चल रही थी इसलिए मैं रेगुलर वीडियो नहीं डाल पा रहा था। एंड गाइस चलिए सबसे पहले तो आपको kapella charector की ability को बता देते हैं। तो गाइस इसकी ability जो है तीन तरह से वर्क करने वाली, सबसे पहली जो ability रहने वाली है सबसे पहले हम आपको वो बताने वाले हैं। तो गाइस जो इसकी फर्स्ट ability रहने वाली है उसमें लिखा हुआ है increase effects of healing items by बीस परसेंट, यानी कि गाइस जो हीलिंग आइटम्स होते हैं उनमें जो है बीस परसेंट एक्स्ट्रा जो है हील करने वाली है। तो चलिए गाइस आपको लाइव प्रूफ दिखाते हैं कि किस तरह से जो है बीस परसेंट एक्स्ट्रा हील करने वाली है। तो गाइस उसके लिए जो मैंने यहाँ पे kapella charector को नहीं लिया है, विदाउट kapella charector के यहाँ पे जोन में जा करके जो है दो बार जो मैंने डैमेज ले लिया है एंड मेरी सौ एच पी बची है। एंड उसके बाद में अगर मैं यहाँ पे हील करूँगा यानी कि एक मेडिकेट कंप्लीट करूँगा तो यहाँ पे जो है guys normally without kapella character के सेवेंटी फाइव एच पी दे रहा है, यानी कि गाइस एक सौ पचहत्तर एच पी हो चुकी है। वहीं पर अगर मैं जो यहाँ पे kapella charector को यूज करने के बाद में दो बार अगर जोन में डैमेज खा लूँगा यानी कि सौ एच पी मेरी बचेगी, जैसे कि पहले भी सौ बची थी अब भी सौ बची है। एंड अब मैं यहाँ पे जो है मेडिकेट कंप्लीट करने वाला हूँ। एंड गाइस विदाउट kapella charector के जो है मेरी पचहत्तर एच पी बढ़ी थी एंड अगर kapella charector को यूज करने के बाद में जो नब्बे तक एच पी बढ़ा रहा है, यानी कि पंद्रह एच पी एक्स्ट्रा दे रहा है। तो अगर यहाँ पे आप सभी लोगों ने देख लिया होगा फर्स्ट ability किस तरह से वर्क करने वाली है। विदाउट kapella charector के जो पचहत्तर एच पी बढ़ जाती है हमारी एक मेडिकेट पे, अगर हम kapella charector को यूज करने के बाद में जो है मेडिकेट लगाएंगे तो नब्बे एच पी बढ़ने वाली है, यानी कि पंद्रह एच पी एक्स्ट्रा देता है। एंड गाइस सेकंड जो ability रहने वाली है उसमें यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो हीलिंग स्किल है वो यहाँ पे दस परसेंट बढ़ने वाली है, यानी कि क्या सिस्टम मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए आपके पास आलोक है, अगर आप आलोक के साथ में इस कैरेक्टर को यूज करेंगे, यानी कि ऐसा कोई कैरेक्टर जो कि हील पहले से ही देता हो, जैसे कि आलोक है, डिमिट्री है, ऐसे बहुत सारे कैरेक्टर है, अगर आप उनके साथ में kapella charector को यूज़ करोगे तो दस परसेंट एक्स्ट्रा जो यहाँ पे आपकी हील होने वाली है, जैसे कि मैं आपको लैब प्रूफ दिखा देता हूँ। तो चलिए गाइस बिना किसी टाइम के बाद आपको सेकंड ability के बारे में बता देते हैं। जैसे कि गाइस मेरे पास आलोक है एंड मैं विदाउट kapella charector के आलोक की अगर मैं यहाँ पे एचपी बढ़ाऊंगा तो गाइस यहाँ पे जो है पाँच पाँच करके एचपी दे रहा है। एंड गाइस सौ एचपी से लेकर के यहाँ पे जो टोटली एक सौ पचास तक एचपी देने वाला है, यानी कि पचास एचपी ये देता है एंड पाँच पाँच करके जो यहाँ पे एचपी देता है। वहीं पर अगर मैं यहाँ पे kapella charector के साथ में अगर आलोक को यूज़ करूँगा तो यहाँ पर जो है दस परसेंट एक्स्ट्रा एचपी यहाँ पे देने वाला है, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। पाँच पाँच जो है पहले आलोक एचपी दे रहा था, वहीं पर जो है आलोक अब kapella charector को यूज करने के साथ में यहाँ पे जो है छः छः करके एचपी दे रहा है, यानी कि गाइस टोटली पचास एचपी की जगह साठ एचपी यहाँ पे जो है हमारी बढ़ चुकी है, यानी कि दस परसेंट एक्स्ट्रा जो यहाँ पे एचपी बढ़ चुकी है। तो गाइस अभी तक तो जो है हमने यहाँ पे kapella charector की दो ability के बारे में बताया था। अभी गाइस हम आपको बताने वाले kapella charector की तीसरी ability के बारे में। तो चलिए गाइस बिना किसी टाइम के बारे आपको बता देते कि kapella charector की क्या जो है तीसरी ability रहने वाली है। एंड गाइस हमारे kapella charector की जो तीसरी ability रहने वाली है वो हमारी नॉक के ऊपर वर्क करने वाले है, जिससे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा जो ये रेड लाइन है गाइस वो धीरे धीरे डाउन हो रही है, यानी कि kapella charector को आप यूज करोगे तो तीस परसेंट जो यहाँ पे धीरे धीरे डाउन करने वाले, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा।
एक साइड में विदाउट kapella charector है एंड गाइस एक साइड में kapella charector को यूज़ करने के बाद में मैंने दिखाया है कि नॉक की एचपी कितनी जल्दी जो यहाँ पे डाउन करता है। यानी कि गाइस अगर सिंपल भाषा में बोला जाए तो जो kapella charector है वो एकदम बेस्ट रहने वाला है, क्योंकि बहुत सारे बंदे ऐसे होते हैं जो कि जोन के अंदर ड्रम डैमेज लेते हैं, उनके लिए भी एकदम बेस्ट रहने वाला है। एंड बहुत सारे बंदे ऐसे होते हैं जो कि जोन के अंदर सर्वाइव करते हैं, उनके लिए भी बेस्ट रहने वाला है, क्योंकि जो है एक्स्ट्रा एचपी आपको देता है। तो गाइस जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, हमारी जो थर्टी सेवन सेकंड तक नॉक की एचपी रहती है, जो कि किसी भी कैरेक्टर को यूज़ करने के साथ में रहती है। वहीं पर अगर आप kapella charector को यूज़ कर लोगे तो उसके बाद में जो है थर्टी सेवन सेकंड की जगह फोर्टी सिक्स परसेंट तक जो है हमारी नॉक की एचपी रहने वाली है। यानी कि अगर आप kapella charector को यूज़ करोगे तो हमारी जो नॉक की एचपी रहने वाली है वो थर्टी परसेंट एक्स्ट्रा जो है यहाँ पे रहने वाली है। एंड गाइज आपने आलोक के साथ में देखा होगा, आलोक के साथ में जो है दस परसेंट एक्स्ट्रा जो यहाँ पे हील करती है। लेकिन गाइज इसमें एक मिस्टेक और है, जैसे कि के कैरेक्टर भी जो हमारा हीलिंग कैरेक्टर है, लेकिन गाइज के कैरेक्टर के साथ में एक्स्ट्रा एचपी नहीं देने वाली है। के कैरेक्टर जो सिर्फ पाँच पाँच एचपी करके ही देने वाला है, क्योंकि गाइज जो के कैरेक्टर वो सिर्फ ईपी को एचपी में कन्वर्ट करता है, यानी कि गाइज आलोक की तरह खुद की तरफ से एचपी बना करके नहीं देता है। एंड गाइज एक और कैरेक्टर है लियोन कैरेक्टर, एंड गाइज उसके साथ भी, भी जो है ये kapella charector HP नहीं देती है एक्स्ट्रा, वो सिर्फ तीस एचपी देता है, जो कि नॉर्मली विदाउट kapella charector के साथ में भी तीस एचपी देता है। एंड गाइस kapella charector की तीनों एबिलिटी मैंने आपको बता दी है, लेकिन kapella charector की एक और ऐसी एबिलिटी है जो कि बिल्कुल हाइट एबिलिटी है, जिसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड गाइस जो फोर्थ एबिलिटी है वो kapella charector की हाइट एबिलिटी है, जिसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। ये गाइस विदाउट kapella charector के मैं अगर यहाँ पे जंप करूँगा, किसी भी ऊंचाई से अगर मैं जंप करूँगा तो देख पा रहे होंगे गाइस यहाँ पे जो मेरी सौ एचपी के बिल्कुल लॉस हुई है और सौ एचपी बच चुकी थी। वहीं पर अगर गाइस मैं यहाँ पे kapella charector को यूज़ करने के बाद में अगर किसी भी हाइट से जंप करूँगा, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, मैंने यहाँ पे जंप कर दिया तो देख पा रहे होंगे गाइस एक सौ दस एचपी यहाँ पे बची, यानी कि दस एचपी जो है गाइस कम यहाँ पे लॉस हुई है। एंड गाइस अभी जो मैंने आपको फोर्थ एबिलिटी बताई थी गाइस वो आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलने वाली, क्योंकि ये मैंने जो कहीं भी सर्च नहीं की है एंड ना ही आपको ये कहीं भी देखने को मिलने वाली है। ये मैंने खुद ने जो है गेम प्ले में ट्राई किया था एंड मेरे को यहाँ पे मिली थी। एंड गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को भी SUBSCRIBE जरूर से कर लेना, क्योंकि इसी तरह के वीडियोस मेरे चैनल पर बनते रहते हैं। और अगर आपको कोई और भी तरह के वीडियोस चाहिए तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हो।